मुद्धी सरकार ध्यान बटाती है, रोज नए शिगूफे छोड़ना, रोज नए इवेंट्स करना, रोज हेड्लाइन मैनेजमेंट करना, तो सवाल उठता है और बड़ा जायस और वाजिब सवाल है, वो क्यों करती है? किस मुद्धे से ध्यान बटाने के लिए किया जाता है, बताया कुछ जाता है, वो तो दिख रहा है टीवी पर और सोशल मीडिया पर कि क्या दिखाना चाह रहे हैं, क्या छिपाना चाह रहे हैं वो बहुत ऐहम सवाल हो जाता है, अभी पिछले हफ्टे ये पूरा हफ्टा जो गया जो य खाल खतम हुए G20 का पूरा एक शोरगुल मचाय जा रहा था G20 का इधर शोरगुल था, सब कुछ धका जा रहा था, सब कुछ च्छिपाय जा रहा था तो हमने पता लगाया कि साब क्या-क्या छिपाया जा रहा है तो जी 20 की आड में कि एल जी 420 छिपाया जा रहा था कि जमू कश्मीर कि में चुनाव नहीं हो रहे हैं सीधे-सीधे केंद्र सरकार का नुमाइंदा वहाँ एल जी है नाम उनका मनोज सिना जी है अक्सर खबरों में बने रहते हैं और कोई अच्छी खबरें नहीं होती कभी किसी फ्रॉड से 25 लाग का लोन ले लेते हैं किताबों पर और अब जो मामला सामने आया है वो और जादा गंभीर है तेरह हजार करोड रुपे का गबन का भ्रष्टाचार जल शक्ती अजल जीवन जो भी आप उसको नाम देना चाहें और तो और एक अधिकारी जो की दलित परिवार से आता है गुजरात काडर का है डेपुटेशन पर जमू कश्मीर में है नाम अशोक परमार है आई एस है विसल ब्लोर है वो लगातार चिठियां लिखता है लगातार फ्लैग करता है लगातार ध्यान आकर शित करता है प्रशासन का कि साब ये गलत हो रहा है बिना टेंडर के हो रहा है बिना प्रक्रिया का अनुकरण किये हो रहा है कि साल में चार-चार-पांच-पांच बार उसका हस्तांतरन हो जाता है उसका स्थानांतरन हो जाता है उसका ट्रांसफर हो जाता है कि चार-चार बार ना केवल उसका स्थानांतरन होता है उसको भरी मीटिंग में स्वयम LG द्वारा अपमानित किया जाता है विसल ब्लोर के साथ तो ये हालत और जिन अधिकारियों का वो नाम लेता है उन अधिकारियों को प्रमोशन मिल रही है तो अब आपको समझ में आता है कि ये हेडलाइन मैनेजमेंट क्यों किया जा रहा है क्यों ये इवेंट मैनेजमेंट होता है क्यों आपके मालिकों पर इतना दबाव होता है कि साब ये नहीं ये चलाओ इतने phone तो आपको अपनी धरमपतनी नहीं करती होगी या आप अपनी धरमपतनी को नहीं करते होगे जितने phone हरेन जोशी के आ जाते हैं आपके मालिकों के पास कबी सुना है अपने हर एक घंटे में मेसेज आ रहा है यह headline यह ठीक नहीं है इसमें कॉमा ठीक नहीं, इसमें फुल स्टॉप ठीक नहीं, इसमें उसका नाम गलत है इतना हस्तक शेप अगर मीडिया में हो रहा है, तो अब समझ लीजे कि क्यों हो रहा है वो नहीं चाहते कि आप इस तरह के जो कांड हो रहे हैं वो जनता के सामने आएं, वो मीडिया ऐसे स्कैम्स को, ऐसे घपलों को, ऐसे ब्रश्टाचार को सब के सामने लाएं कर दो में हो रहा है